एलकम टू जाइरा किचन आज हम बनाएंगे सूजी का चीला और बहुती आसान चटनी पहले हम एक कटोरी सूजी लेंगे आपके पास जो भी सूजी हो मोटी या बारीक आप कोई भी ले सकते हैं और कटोरी से जस्ट आधा हम इसमें दही डालेंगे दही और सूजी को हम अच्छे से मिक्स करेंगे अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे और एक बैटर तयार करेंगे आप इसे बिना दही के भी बना सकते हैं लेकिन बिना दही के बनाएंगे तो ये हार्ड और ड्राय बनेगा दई डालने से हमारा चीला एकदम सॉफ्ट बनेगा और उसमें काफी सारा मौशर भी रहेगा क्योंकि दई गरम होकर पानी बनेगा जिससे की चीला सॉफ्ट बनेगा पानी हमको धीरे धीरे करके ही डालना है एकदम से हमें इसमें काफी सारा पानी नहीं डालना है अब हम इसमें 2 टी स्पून नमक डालेंगे इसे मिक्स करेंगे और हो सके तो आदे गंटे के लिए और अगर आपको जल्दी हो तो कम से कम 15 मिनट के लिए आप इसे ढख कर रख दीजिए जिससे की सूजी सारा पानी सोक कर लेगी और फूल जाएगी अब हम एक बहुत ही आसान सी और टेस्टी चटनी बनाएंगे उसके लिए मैंने एक कटोरी धनिया और उसकी डंडियों को भी धोकर मिक्सी के जार में डाल दिया है साथ ही मैं इसमें एक छोटा टुकडा ताजे नारियल का डालूंगी इसके बाद मैं इसमें दो हरी मिर्च डालूंगी एक इंच अद्रक का टुकडा डालूंगी दो टीस्पून मैं इसमें भुनी हुई मुफली जिसके छिलके मैंने हटा दिये डालूंगी एक टीस्पून मैं इसमें करी पत्ता डालूंगी एक टी स्पून भुनेवे जीरे का पाउडर डालूंगी दो टी स्पून मैं इसमें नमक डालूंगी आप चाहे तो काला नमक भी डाल सकते हैं और आप चाहे तो इसमें दही भी डाल सकते हैं उपर से मैं इसमें पानी डाल कर इसे अच्छे से पीस लूंगी हमारी चटनी बनके तयार है आज मैं इसमें दही की जगा नीम्बू डालूंगी जिसे कि इस चटनी का टेस्ट और बढ़ जाएगा ये चटनी आप कभी भी खा सकते हैं, वरत में भी आप ये चटनी खा सकते हैं और किसी भी दरीके के चीले के साथ आप ये चटनी खा सकते हैं चाहे बेसन का चीला हो, चाहे मूंग डाल का हो, चाहे साबुदाने का हो, ये चटनी सभी के साथ अच्छी लगती है 15-20 मिनट हो चुके हैं हम सूजी को चेक कर लेते हैं सूजी ने सारा पानी सोक कर लिया है फूल गई है और एक गाड़ा बैटर बनके तयार हो चुका है अब हम इसमें थोड़ा सा पानी डाल कर इसे एड़जेस्ट कर लेंगे अब आप इसमें सीजन की जो भी सबजियां डालना चाहे वो आप बारीक काट कर डाल दीजे मैंने यहाँ पर मैंने इसमें बारीक कटी हुई प्याज, तमाटर, शिमला मिर्च, गाजर, एक बारीक कटी हुई हरी मिर्च और एक कटोरी भरकर मैंने इसमें हरा धनिया डाला है आप चाहे तो अपनी पसंद से इसमें कॉर्ण, मटर और और कोई सबजी भी डाल सकते हैं इन सारी सबजीों को मिक्स करने के बाद मैं इसमें भूनेवे जीरे का पाउडर डालूंगी आप चाहे तो चिली फ्लेक्स भी डाल सकते हैं अब मैं इसमें 1 फोर्थ टी स्पून बेकिंग सोडा डालूंगी आप चाहे तो इनो फूर्ट सॉल्ट भी डाल सकते हैं बेकिंग सोडा दही से रियक्ट करेगा जिससे की बबल उठेंगे तो हम इसका तुरंथ चीला बना लेंगे तेज गरम होना चाहे उसमें 1 टी स्पून तेल डाल कर मैं टीशू से अच्छे से साफ कर लूंगी अब मैं इसमें एक चमच भरके बैटर डालूँगी और एक छोटे चमच से इसे इस तरीके से फैला लूँगी आप इस चीले को एकदम पास से देखिए इसमें किस तरीके से जाली पड़ रही है इसका मतलब हमारा चीला बहुत ही अच्छा बनके तयार होगा अब चाहे तो आप इसे धक कर पका लीजिए और चाहे तो बिना धक कर पका लीजिए जब आपको लगे कि नीचे से इसके किनारे ब्राउन हो रहे हैं और वो पक चुके हैं तो आप उपर थोड़ा सा तेल डालिए और धीरे से इसे पलट लीजिए चीलो की साइज अगर छोटी होगी तो आप बहुत ही आसानी से आप इसे पलट पाएंगे देखें नीचे से कितना अच्छा चीला बनके तयार हुआ है अब इसे आप वापिस ढख दीजिए दो मिनिट के लिए और उसके बाद आप इसे वापिस से पलट लीजिए और धीरे धीरे प्रेस करते वे आप इसे और पका लीजिए हमारे वेजटेबल सूजी के चीले बनके तयार है आप इसे गरम गरम चटनी के साथ सर्व कीजिए ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें